है या जिसको ये लगता है कि oil से वो erectile dysfunction ठीक कर सकता है, तो मेरे हिसाब से आप गलत ट्रैक पे जा रहे हो। वो इसलिए क्योंकि oil हमारा एप्लीकेबल चीज़ होती है, वो आपको वहाँ पर फिक्शन से थोड़ा सा स्मूथ कर देती है। जब आप उसमें ऑर्गेज़म फील करते हो तो वो इरेक्टाइल अपने से हो जाता है। सिंपल सिनेरियो। अब यहाँ पर कुछ पेशेंट्स क्या करते हैं कि बहुत रग्ड यूज़ करते हैं उसको, वो वहाँ पर लौंग का तेल डालेंगे, दालचीनी का तेल डालेंगे, सरसों के तेल में मिलाएंगे या तिल्ली के तेल में मिलाएंगे, वो मिक्स करके वो कहते हैं कि इससे मेरे को इरेक्टाइल हो जाता है। इरेक्टाइल होता कैसे, पहले उसको समझ लेते हैं। इरेक्टाइल काम इस तरीके से करता है, जब आपको सेंसिंग ऐसे पार्ट पे हो रही होती है जो आपको ऑर्गेज्म फील करवाने की कोशिश कर रहा होता है, तब वो इरेक्टाइल होता है। अब यहाँ पर लौंग का तेल भी तेज होता है, जब वो लगता है तो वहाँ पर एक इचिंग या जिसे मैं बोलूँ कि एक जलन सी महसूस होती है हल्की सी, जो आपको थोड़ा सा इरेक्टाइल या ब्लड फ्लो करने में आसानी करता है। आप एक काम करिए, कहीं पे भी किसी भी oil को अप्लाई करें जो थोड़ी सी इचिंग देगा। जब वो इचिंग देगा तो वहाँ पर क्या होगा कि स्किन की क्या होगा, स्किन पे एक हल्का सा एक स्पॉट सा बन जाएगा जिसमें हल्का हल्का ब्लड की पोजिशनिंग दिखेगी। तो वहाँ पर क्या हुआ, ब्लड ने रश किया टूवर्ड्स आपके उस पार्ट पे। सेम कैटेगरी वहाँ पर आ जाती है कि आप जब ऐसा कोई oil यूज़ करते हैं जिससे थोड़ा सा इरेक्टाइल हो, तो वहाँ पर आपको उसकी आदत भी लग जाती है। कुछ टाइम बाद वो धीरे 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 आपके सेंसिंग जो पावर है वो धीरे धीरे कम होनी चालू होती है, जिसकी वजह से आपको लॉन्ग लास्टिंग टाइम पीरियड के बाद, या जैसे मैं बोलूँ कि आप वन और टू मंथ या थ्री मंथ्स के बाद आपको वो oil, oil जो अप्लाई कर रहे हो उसकी अमाउंट ज़्यादा करनी पड़ती है, या फिर वो थोड़े टाइम में काम करना बंद कर देता है। तो यहाँ पर बेसिकली कंसेप्ट ये है कि कोई भी ऐसी चीज़ अप्लाई मत करो जो आपको ऐसी कोई दिक्कत दे जिसकी वजह से इरेक्टाइल आपको हो रहा हो या आप उसको फेस कर रहे हो या इरेक्टाइल को काम करने में दिक्कत आ रही हो। यहाँ पर सिंपली अगर आपको वैसे भी ऑयलिंग करनी है जब इंटरकोर्स कर रहे होते हैं तो आप कोई भी oil यूज़ कर सकते हो। प्रेफरेंस दो कोई ठंडा oil लो, जैसे कि आप नारियल का तेल ले सकते हो। ये इसलिए क्योंकि वो लुब्रिकेशन की तरह इस्तेमाल होगा। समझो, कुछ oil होते हैं जो इरेक्टाइल करने में हेल्प करते हैं, कुछ oil होते हैं जो लुब्रिकेशन में हेल्प करते हैं। जैसे नारियल का तेल अगर आप यूज़ करते हो इंटरकोर्स के दौरान तो वो लुब्रिकेशन में हेल्प करेगा, जिससे आपको इरेक्टाइल जो है वो अच्छा जाएगा। और सेकंड वो क्या करेगा, आपका टाइम पीरियड बढ़ा देगा। अगर आप PME के पेशेंट हैं जो प्री मैच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, वो अगर oil से यूज़ करते हैं तो वहाँ उनका टाइम पीरियड बढ़ जाएगा। और जो PME नहीं फेस करते हैं, कुछ भी नहीं है, तो उनको कुछ अप्लाई करने की रिक्वायरमेंट भी नहीं है। साइड बाय साइड अगर आप कोई भी वहाँ पर कोई ऐसा oil जैसे दालचीनी का तेल या लौंग का तेल मिक्स करके, कुछ भी मिक्स करके आप लगा रहे हैं जिससे आपको इरेक्टाइल हो मिल रहा हो, तो आप उसको अप्लाई करना बंद कर दीजिए। क्योंकि जब आप उसको लंबे टाइम तक यूज़ करेंगे तो वो धीरे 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 अपनी पावर को कम करेगा। आपकी बॉडी सेंसर को जो सेंस करती है उस जगह पे, उस जगह को सेंस करना कम कर देगी, जिसकी वजह से इरेक्टाइल होने में भी दिक्कत आती है। तो सिंपली नॉर्मल नारियल का oil इस्तेमाल करो फॉर लुब्रिकेशन, और वैसे भी अगर आपको कुछ इस्तेमाल करना है नॉर्मल नारियल का तेल कर लो, कोई इशू नहीं है। बट कोई भी ऐसा oil मत यूज़ करो जो आपको आगे जाकर दिक्कत दे। तब तक के लिए नमस्कार, मिलेंगे नेक्स्ट video पे।